नमस्कार, मैं हूं गायत्री गुप्ता और आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी दर्शकों का मेरे खास प्रोग्राम RAJASTHAN दंगल में। दंगल इस वक्त चल रहा है भारतीय जनता पार्टी के अंदर, क्योंकि madan lal saini के देहांत के बाद अब हर किसी की नजरें हैं कि कौन बनेगा अगला बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष। वैसे अभी मैंने आपको एक प्रोग्राम के जरिए बताने की कोशिश की थी कि rajyavardhan singh rathore को सूबे की जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि पीएम मोदी फिर से चौंकाने की तैयारी कर रहे हैं या फिर फिर से चौंका सकते हैं। वैसे अभी मैं थोड़ा सा लोकसभा स्पीकर के पद को लेकर बात करूंगी। लोकसभा स्पीकर के पद को लेकर कई लोगों के नाम रेस में थे, लेकिन जब वो उन्होंने ओम बिरला का नाम, जब पीएम मोदी ओम बिरला के नाम पर मुहर लगाते हुए नजर आए तो हर किसी के लिए चौंकाने वाली खबर थी कि ओ, ओम बिरला कौन है। और जिस तरह से ओम बिरला का सियासी करियर सामने आया और RAJASTHAN, RAJASTHAN के कोटा से सांसद हैं, तो जाहिर सी बात है कि कहीं ना कहीं ओम बिरला की, ओम बिरला का नाम सामने आया, लोगों को चौंका रहा था कि पीएम मोदी ऐसे ऐसे नाम ढूंढ कर ले आते हैं। पीएम मोदी amit shah की जोड़ी की जिनके नाम के बारे में शायद ही कोई सुना होगा या फिर सुनता रहता होगा। और ऐसे 2014 में अगर मोदी कैबिनेट पर हम नजर डालें तो बहुत से ऐसे नाम थे जिनके बारे में किसी को कुछ पता नहीं था। वैसे ही जब कई उनके कार्यकाल में जब कई राज्यों में असेंबली इलेक्शंस हुए तो उन्होंने ऐसे ऐसे नेताओं के नेताओं को मुख्यमंत्री बना दिया जिनके बारे में बिल्कुल किसी के बारे में बिल्कुल किसी को अंदाज़ा नहीं था कि ये चेहरा भी मुख्यमंत्री बन सकता है। और ऐसे नेताओं के नाम सामने आए जिनके बारे में ज़्यादा चर्चाएं भी नहीं होती थी। तो ऐसे में अब फिर से यही जो यही जो उदाहरण है RAJASTHAN में हमें देखने को मिल सकता है। वैसे फहरिस्त तो बहुत लंबी जारी है बीजेपी के प्रदेश अध्यक्षों की कि आखिर कौन बन सकता है। vasundhara raje भी हस्तक्षेप पूरी तरह से कर रही हैं, लेकिन amit shah के हाथों में कमान है। तो ऐसे में अब देखना यह है कि RAJASTHAN में प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी कौन संभालेगा बीजेपी की तरफ से। वैसे जिनके नाम सामने आ रहे हैं पहले उनके नाम बता देती हूँ मैं, लेकिन इस बार ये कहा जा रहा है कि ऐसे शख्स को बीजेपी का प्रदेश अध्यक्ष बनाया जा सकता है जो कि संघ से ताल्लुक रखता है, क्योंकि पहले भी अगर देखा जाए जितने भी प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं उनका अधिक, उनमें अधिकतर लोगों का जो है संघ से ताल्लुक रहा है। हालांकि ये कहा गया था कि इस बार किसी गैर संघ शख्स को ही सूबे की कमान सौंपी जा सकती है, लेकिन फिलहाल पीएम मोदी ऐसे शख्स को बीजेपी प्रदेश, प्रदेश अध्यक्ष बना सकते हैं जिसका संघ से ताल्लुक हो, जो संघ, जो संघी हो, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में काम कर चुका हो या फिर वर्तमान में काम कर रहा हो। तो इस तरह से लोगों के नाम सामने आ रहे हैं। उसमें madan lal saini से पहले जब प्रदेश संगठन की जिम्मेदारी की बात कही गई थी तो उसमें arun chaturvedi, satish poonia के नामों पर अटकलों के बाद गजेंद्र सिंह शेखावत को जिम्मेदारी मिलने वाली थी, लेकिन madan lal saini का जैसे ही नाम सामने आया सब चौंक गए कि भाई ये कहाँ से नेता सामने आ गए। अब ऐसे में जैसे ही उनका उन, बीते दिन उनका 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 निधन हो गया है, तो ऐसे में अब तीन संघ भ्रष्ट माफ़ी चाहूँगी, तीन संघ पृष्ठभूमि के हैं, तो एक युवा चेहरा भी बताया जा रहा है। और युवा चेहरा अगर कोई है तो वो है rajyavardhan singh rathore. लेकिन अभी कहा जा रहा है कि नरेंद्र मोदी फिर से चौंकाने का काम कर सकते हैं और फिर एक बार फिर पार्टी के एक सामान्य कार्यकर्ता को प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। कौन है सबसे ज़्यादा इस रेस में आगे? उनका नाम है रामगंज मंडी से एमएलए madan dilawar. इनका नाम सबसे ज़्यादा रेस में आगे है और इनको प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। आज से पहले शायद आपने इनका नाम नहीं सुना होगा, इतने चर्चा में नहीं रहते हैं, लेकिन इनका जो इनका जब इनके सियासी करियर पर जब पीएम मोदी ने नज़र गौर फरमाया है, जो काफ़ी चीज़ें जब वहाँ पे बिठाई गई हैं गणित, तो उसमें ये सबसे आगे चल रहे हैं, क्योंकि इनकी पृष्ठभूमि, ज़मीनी जुड़ाव और कार्यकर्ताओं के बीच साफ सुथरी छवि है और जो इनका व्यवहार रवैया बहुत अच्छा है और ये पार्टी के पार्टी के साथ तालमेल बनाकर चल सकते हैं, नेताओं के साथ तालमेल बनाकर चल सकते हैं। तो ऐसे में हो सकता है कि दिलावर दिलावर को जो है पार्टी की जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। madan dilawar जो हैं बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बन सकते हैं। इसके अलावा और भी नाम हैं, इन इन नाम में ये भी कहा जा रहा है vasudev devnani का नाम भी सामने आ रहा है, madan dilawar का नाम सामने आ रहा है, satish poonia का नाम सामने आ रहा है। ये तीन ऐसे नाम हैं, इन्हीं तीनों में से कोई एक शख्स होगा जो कि बन सकता है भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष RAJASTHAN में। और जो पीएम मोदी गणित साध रहे हैं, गणित ये है कि वैश्य, जाट, राजपूत और दलित को केंद्र में अहम जिम्मेदारी देने के बाद आप समीकरणों के बाद दो पूर्व मंत्री vasudev devnani और arun chaturvedi चतुर्वेदी का नाम भी सुर्खियों में है। satish poonia को आने वाले वक्त में भावी प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर देखा जा रहा है और ये तीनों ही नेता जो हैं संघ पृष्ठभूमि के हैं। पार्टी अभी तक संगठन की जिम्मेदारी ऐसे ही किसी संघ पृष्ठभूमि वाले नेता को सौंपती आई है। तो ऐसे में हो सकता है कि arun chaturvedi, satish poonia या फिर madan dilawar, ये हो सकते हैं, जो इन्हीं तीनों में से एक चेहरा हो सकता है जो कि बीजेपी की कमान RAJASTHAN में संभाल सकता है। फिलहाल अब देखना है कि पीएम मोदी किसको आगे लाते हैं और निस्संदेह इस बार भी RAJASTHAN में सबसे अनोखा नाम सामने आएगा और जो आपके पैरों तले जमीन खिसका देगा, क्योंकि उस नेता का नाम सबसे अलग होगा और जिस जिसके बारे में आपने ज़्यादा पढ़ा होगा और ना ज़्यादा सुना होगा। नमस्कार।